Hey guys welcome to my YouTube channel gardening dudes. कैसे हैं आप सब? गाइस ये देखिए हमारे गार्डन में कितने सुंदर कलांचों के फूल खिले हैं। बहुत सुंदर लग रहे हैं ये। हमारे गार्डन में अब की बार बहुत सारे फूल खिले हुए हैं, गेंदे के, चमेली के। और ये देखिए, अगर आपके भी फूलों के पौधे पर फूल नहीं आ रहे हों तो आप इसमें फ्लावर के जितने भी आपके पौधे हैं उनमें केले का फर्टिलाइज़र और सरसों की खली का फर्टिलाइज़र और सबसे बेस्ट मूंगफली की खली का फर्टिलाइज़र डाल सकते हैं। तो आपके पौधों पर भी इसी तरीके से बहुत सारे फूल आएँगे। और मैं आपको अपने गेंदे के पौधे भी दिखाती हूँ। ये देखिए गाइस, हमारे गेंदे के पौधे पे भी बहुत सारे फ्लावर आए हुए हैं। और गाइस, जैसे अब सर्दियों के जो वेजिटेबल्स लगाई हुई थी उनका सीज़न तो आप अब जा ही चुका है बिल्कुल ही, फिर भी हमारी कुछ बंद गोभी लगी हुई है। अभी ये हार्वेस्ट करने की नहीं हुई है, बस सिर्फ ये एक फूल थोड़ा मुझे लग रहा है कि तैयार हुआ है, बाकी अभी लग जाएंगे इसमें एक महीने के करीब गाइस। और ये मैंने लगी, मैंने लगाई हुई है यहाँ पे फली, जो बड़े वाली फली आती है ये वो है, ये देखिए। और गाइस इनमें मैंने अरबी बो दी है, इनमें भिंडी। और ये देखिए चना, मेथी, पालक। और ये देखिए गाइस, मैंने अभी दस दिन पहले, हफ्ता ही हुआ होगा शायद, हफ्ता पहले भिंडी के बीज लगाए थे, जो कि सारे के सारे अब जर्मिनेट हो ही चुके हैं। दो चार रह गए हैं यहाँ पे, ये भी हो जाएंगे। और इन जो ये दो क्रेट देख रहे हैं आप, इनमें मैंने घिया और तोरी लगाई है। इसमें मैंने ककड़ी लगा दी है, ककड़ी भी अब होने लगी है। ये देखिए छोटा सा निकल आया है इसका, जर्मिनेट हो चुके हैं ये। और गाइस ये देखिए टमाटर, टमाटर के पौधों पे बहुत सारे टमाटर आए हुए हैं। ये देखिए बहुत अलग वैरायटी है गाइस।
इस पे मैंने चूने का स्प्रे किया हुआ है, चूने का और नीम ऑयल का। पूरे के पूरे जो हमारे टमाटर के पौधे हैं ना, वो बिल्कुल ही झुके पड़े हैं टमाटरों के कारण। यहाँ पे तो हमारे टमाटर कुछ बड़े भी होने लगे हैं। इनको धूप की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है, अगर इन पे बहुत ज़्यादा धूप पड़ेगी तभी ये लाल होंगे। और इसी तरीके से ये देखिए, ये भी टमाटर का पौधा वो पूरा का पूरा नीचे की तरफ़ झुक गया है। इस पे भी टमाटर देखिए आप, कितना टमाटर आया है। और इसी तरीके से हमारी ये है हमारा चप्पन कद्दू, ये भी नीचे की तरफ़ झुक चुका है। इससे भी हमने बहुत सारे चप्पन कद्दू हार्वेस्ट किए थे। और ये देखिए धनिया, और आप धनिया भी देख सकते हैं कितना अच्छे से और कितना घना ग्रो हुआ है। देखिए इसमें तो ऐसा लग रहा है गाइस कि बिल्कुल ही गुलदस्ता जैसे धनिए का बना हुआ है। ज़रा से भी जगह नहीं है इसमें, जहाँ से हमारी पूरी टप में जगह खाली हो, क्योंकि मैंने बोया ही बहुत अच्छे तरीके से था ये। मैं आपको बताऊंगी अगली वीडियो में कि आप अगर आप भी इस तरीके का धनिया चाहते हैं तो आपको किस तरीके से धनिया बोना है, तभी आपका धनिया ऐसा होगा। ये देखिए कितना घना है, आप देख सकते हैं। ये थी गाइस हमारे गार्डन की थोड़ी सी छोटी सी अपडेट, क्योंकि मेरी तबीयत ख़राब होने के कारण मैं ज़्यादा शूट नहीं कर पाती हूँ। तो अगर आपको आज की वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ गाइस वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट करिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।